नमस्ते, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप आपके ब्रोकर Shoonya को Stolo से कनेक्ट करके डायरेक्टली ट्रेड ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे टॉप राइट कॉर्नर में, जहां पर आपको दिखेगा कनेक्ट टू ब्रोकर का बटन। आप इस पर क्लिक करेंगे और आपको लेफ्ट साइड में आपके लिस्ट दिख जाएगी जो भी आपके कनेक्टेड ब्रोकर्स हैं। यहाँ पर आप टॉप राइट कॉर्नर में देख पाएंगे ऐड अ ब्रोकर का बटन है, आपको दिखेगा। इस पर क्लिक करते से ही आपको जो भी आपके कनेक्टेड ब्रोकर्स हैं वो ऊपर में दिख जाएंगे और जितने भी अवेलेबल ब्रोकर्स हैं जिनके साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं आपको नीचे में दिखेंगे। यहाँ पर हम चलेंगे shoonya वाले ऑप्शन के पास, यहाँ पर ऐड वाले बटन को क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके लिए ये एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा आपका account ID, आपकी API Key और आपका Vendor Code। तो आपको आपके account ID के लिए आपको इस वेबसाइट पर जाना पड़ेगा जिसका नाम है trade dot shoonya dot com। यहाँ पर आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर टॉप कॉर्नर में आपका account ID दिख जाएगा। इसको आप यहाँ से कॉपी कर लेंगे और इसको ले जाकर हम पेस्ट करेंगे वापस account ID वाले सेक्शन में। तो ये हो गया account ID। इसके बाद आपको चाहिए होगी API Key। अब API Key के लिए आपको जाना पड़ेगा इस वेबसाइट पर prism dot shoonya dot com slash user slash dashboard पर। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर लॉगिन कर लेते हैं आपको ये डैशबोर्ड दिखेगा। यहाँ पर आप टॉप राइट कॉर्नर में आपके नाम के बाजू में आपको एक डाउन एरो दिखेगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और हम जाएंगे API Key पर। इस पेज को लोड होने में थोड़ा सा समय लग सकता है आपको, कुछ सेकंड्स का, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पर जैसे ही आप एंटर करेंगे आपको क्लिक करना पड़ेगा जनरेट API Key पर। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपको आपकी API Key इस तरह से दिखेगी, जैसे Vendor Code आपको दिख जाएगा, IMEI और API Key तीनों आपको यहाँ पर दिख जाएगा। यहाँ से हम API Key को कॉपी करेंगे और वापस हमारे Stolo वाले डायलॉग बॉक्स पर जाएंगे। यहाँ पर हम API Key में इसको पेस्ट कर देंगे। तीसरा हमें चाहिए Vendor Code। हम वापस से shoonya वाली वेबसाइट पर आके Vendor Code को कॉपी करेंगे और यहाँ पर हम Vendor Code पेस्ट कर देंगे। ये सब करने के बाद आप क्लिक करेंगे ऐड ब्रोकर वाले बटन पर। जैसे ही आप करते हैं आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि shoonya आपका सक्सेसफुली ऐड हो चुका है और आपको यहाँ पर दिख भी जाएगा। यहाँ से हम चलेंगे सीधे होम पेज पर। होम पेज पर आते से ही आपको यहाँ पर वापस से जाना पड़ेगा टॉप राइट कॉर्नर में। यहाँ पर हम अगेन जाएंगे कनेक्ट टू ब्रोकर वाले बटन पर, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि shoonya आपका ऐड हो चुका है। बस आपको यहाँ पर क्लिक करके कनेक्ट नाउ वाले बटन पर क्लिक करना है। हम इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका ये यूज़र account ID आपको दिख जाएगा। यहाँ पर आपको आपका पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, तो हम अपना पासवर्ड यहाँ पर एंटर करेंगे।
आपका पासवर्ड डालने के बाद आप नीचे ऐड टी ओ टी पी वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए पता करते हैं टी ओ टी पी कहाँ से मिलता है। टी ओ टी पी के लिए आपको वापस जाना पड़ेगा ट्रेड डॉट shoonya डॉट कॉम पर। यहाँ पर आते से ही आपको यहाँ पर आपका जो क्लाइंट आईडी है वहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का एक पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा सिक्योरिटी में। सिक्योरिटी में आपको दिखेगा टी ओ टी पी। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं आपके सामने आता है एक क्यू आर कोड। इस क्यू आर कोड के लिए आपको आपके फ़ोन पर ऑथेंटिकेटर ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से। तो आप प्ले स्टोर पर जाकर गूगल ऑथेंटिकेटर सर्च करके उसको आप डाउनलोड करें और इस ऐप में एंटर करके आपको एक इस तरह की स्क्रीन दिखाई देगी। इसी तरह की नहीं दिखाई देगी क्योंकि ये दूसरे पासवर्ड है, बट आपको यहाँ पर आके प्लस वाले बटन पर क्लिक करना पड़ेगा, जो कि आपको एक ऑप्शन देगा स्कैन करने का कि आप कैमरे से स्कैन कर सकते हो। आप वापस ट्रेड डॉट shoonya डॉट कॉम पर यहाँ पर जो टी ओ टी पी वाला ऑप्शन था यहाँ पर आप इसको स्कैन करेंगे और ये आपको डायरेक्ट ओ टी पी आपकी इस ऐप में आपको इस तरह से दिखाई देगी, जो कि हर मिनट ये चेंज होते रहता है। तो इस पासवर्ड को लेके आपको वापस जहाँ कनेक्शन वाला था Stolo के platform पर, यहाँ पर आपको आपका टी ओ टी पी एंटर करना पड़ेगा। जैसे ही आप उस टी ओ टी पी को एंटर करते हैं, जैसे मैं यहाँ पर ओ टी पी को एंटर कर रहा हूँ अभी के लिए, और उसके बाद आप क्लिक करेंगे कनेक्ट वाले बटन पर, ये आपको वापस होम पेज पर लेके जाएगा और आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि टॉप राइट कॉर्नर पे आपको shoonya का लोगो दिख जाएगा। इस लोगो को देखने का मतलब है कि आप अब Live Trade लेना शुरू कर सकते हैं डायरेक्ट Stolo के platform से। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।